Hi guys welcome back to our channel good morning and सुबह का व्यू आप देख सकते हो यहाँ का। Today we are going to Mukteshwar temple तो अभी हम वहाँ से निकले और अभी हमें करना है ब्रेकफास्ट तो हम होटल में आ चुके हैं और हमें ब्रेकफास्ट करना है। ब्रेकफास्ट हमारा जो था वो हमारे होटल के चार्जेस में इंक्लूडेड था। तो देखते हैं ब्रेकफास्ट में क्या आने वाला है। तो मेरे को भी नहीं पता। तो जो आएगा वो आपको दिखाती हूँ मैं। तो देख सकते हो आप यहाँ पर ये पास्ता, आलू पूड़ी की सब्ज़ी विद टी। तो हमने यहाँ से ब्रेकफास्ट किया और हम फिर निकल पड़े वहाँ से और निकलने के बाद में हम यहाँ पहुँचे थे नैना देवी टेंपल। नैना देवी टेंपल पर हमने यहाँ पर बहुत अच्छे से दर्शन किए क्योंकि नैना देवी टेंपल बहुत ज़्यादा सच्चा मंदिर है, बहुत ही अच्छा मंदिर है। मैंने बहुत सारी यहाँ पर प्रेयर्स करी थी, बहुत सारी यहाँ पर मैंने विशेज़ मांगी थी अपने लिए और आप लोगों के लिए भी विशेज़ मांगी थी। तो गाइज़ आप देख सकते हो यहाँ का जो लेक का व्यू है पीछे, वहाँ जहाँ पे बोटिंग वगैरह भी होती है, बहुत सारी फिशेज़ भी हैं यहाँ पर। उसके बाद मैंने शिव जी को जल चढ़ाया और मैंने यहाँ पर शिव जी के लिए माथा टेका और बहुत सारी प्रेयर्स करी थी अपने लिए मैंने। उसके बाद मेरी मॉम और मेरी सिस्टर जो थे वो ड्रेसअप के लिए चले गए, उन्हें पहाड़ी ड्रेसअप लेना था। आप देख सकते हो यहाँ पर ये शॉप है, वन फिफ्टी रुपीज़ में एक ड्रेसअप होता है। मैंने भी यहाँ पर बहुत सारे फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक कर लिए थे क्योंकि मैं लास्ट टाइम I थी तो मैं ड्रेसअप वाला कर चुकी थी, तो मैंने नहीं करा इस बार ड्रेसअप वाला। उसके बाद हम वहाँ से भी निकल गए क्योंकि हमारा ड्राइवर आना आने वाला था और हम वेट कर रहे थे। तो तब तक मैं एक शॉप पर चली गई, वहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे प्लांट्स मिल रहे हैं और मैंने यहाँ पर एक फ्रूट देखा जो पहाड़ी फ्रूट था, आप देख सकते हो। मैंने उनको नाम पूछा कि इसका नाम क्या है, तो उन्होंने बताया रामफल बोलते हैं इसको। तो हमने ये भी यहाँ से लिया था। उसके बाद हम वहाँ से फिर से निकल पड़े और हमें पहुँचे कैफ़े में। कैफ़े में हमने वहाँ पर जाके फिर से चाय पी क्योंकि ठंड बहुत हो रही थी, वैसे तो धूप थी लेकिन फिर भी। उसके बाद गाइस हम वहाँ से निकले और फिर से हम अपनी जर्नी स्टार्ट कर दी मुक्तेश्वर के लिए। तो गाइज़ हम पहुँच चुके हैं Mukteshwar temple. आप देख सकते हो टेंपल का व्यू बाहर से पूरा ये इस तरीके का दिखाई देता है। उसके बाद में हम टेंपल के अंदर गए। अंदर जा जा रहे थे तो हमें बहुत सारी शॉप्स दिखाई दे रही थी प्रसाद वगैरह की, तो हमने वहाँ से प्रसाद वगैरह लिया। उसके बाद हम फिर से आगे बढ़े और यहाँ पर एक शोपीस वगैरह मिल रहे थे, यहाँ पर लोग ले रहे थे। और उसके बाद हमें नहीं पता था कि यहाँ पर ऊपर जाके टेंपल है, बहुत सारी सीढ़ियाँ हैं। उसके बाद सीढ़ियों को चढ़ के हम ऊपर पहुँच चुके थे और पहुँचने के बाद में उसके बाद भी थोड़ी सी सीढ़ियाँ थी टेंपल पे ऊपर मंदिर में पहुँचने के लिए। तो आप देख सकते हो इस तरीके की सीढ़ियाँ हैं और अब हम मंदिर में पहुँच चुके हैं। मंदिर का ऊपर का व्यू इस तरीके का दिखाई देता है। अब मैं मंदिर के अंदर का व्यू आपको दिखाऊंगी, शिव जी के पूरे दर्शन कराऊंगी मैं आपको। ये आप देख सकते हो यहाँ पर शिव जी, यही जो है Mukteshwar temple में शिव जी का मंदिर है जहाँ पे लोग उनकी पूजा के लिए आते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल सा मंदिर है, आप लोग प्रेयर्स कर सकते हो। और यहाँ पे ये शो पीस मिल रहे थे, मैंने इसका प्राइस पूछा, ये थ्री फिफ्टी रुपीज़ का बताया था। फिर से हमारी जर्नी स्टार्ट हो गई।
तो गाइज़ अब हम पहुंच चुके हैं यहाँ पर। आप देख सकते हो हम लोगों को बहुत तेज़ भूख लग रही थी। अब हम निकल पड़े थे अपने घर के लिए। तो बीच रास्ते में हमने एक मचान कैफ़े था, हम वहाँ पर रुके और मचान कैफ़े पे हमने डिनर वगैरह किया था। तो मैं मचान कैफ़े का अंदर का व्यू आपको दिखाऊंगी अभी। ये आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल सा कैफ़े लग रहा है। और उसके बाद में ये अंदर हम पहुँच चुके हैं, ये अंदर का पूरा व्यू। और यहाँ पर ये लाइव म्यूज़िक चल रहा था, एक लड़की वहाँ पर गाना गा रही थी, बहुत ही अच्छा सा गाना गा रही थी। और ये बहुत ही अच्छा सा एक रेस्टोरेंट है। और यहाँ पे हमने मंगाया था नान दाल मखनी पनीर विद सैलेड, तो आप देख सकते हो। और राइस भी मंगाए थे। तो हमने यहाँ का फ़ूड जो था वो बहुत ही टेस्टी लगा। एक लास्ट टाइम भी हम यहाँ पर आ चुके हैं, तो यहाँ का फ़ूड काफ़ी अच्छा होता है। तो हमने यहाँ पर ये सारा डिनर किया था और डिनर जो था वो बहुत ही ज़्यादा यम था। आप देख सकते हो मैं कितने मज़े मज़े में यहाँ पर खा रही हूँ। उसके बाद फिर से हम वहाँ से निकल गए थे गाइस, क्योंकि हमें घर पहुँचना था और घर पहुँचने के लिए तो सबको ही जल्दी होती है। तो गाइस अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को लाइक करना। Bye bye.